आप अपनी investment से एक रेगुलर इनकम कैसे कमा सकते हैं, जानेंगे इस video में। दोस्तों, हमने SIP के बारे में बहुत बात करी है। SIP I hope आपको पता है, एक रेगुलर डिसिप्लिन्ड तरीका है invest करने का, जहां हर महीने पूरी शिद्दत के साथ आप एक स्पेसिफिक डेट पे एक स्पेसिफिक अमाउंट invest करते हैं। यूजुअली SIPs mutual funds या स्टॉक्स में भी invest किया जा सकता है, स्मॉल केस में भी किया जा सकता है, but this is a way for you to invest for the long term and towards a financial goal. इस video में मैं आपके साथ बात करूंगा एक ऑपोजिट स्ट्रेटजी की, जहां आप invest कर रहे हैं so that it generates a regular income. क्योंकि एक सवाल मुझसे बहुत लोग पूछते हैं कि आप invest करना तो सिखा देते हैं, लेकिन इस investment में जो पैसा बने जा रहा है, बने जा रहा है, बने जा रहा है, उसको निकालना कब है, निकालना कैसे है? And that is explained through something called SWP, systematic withdrawal plan. ये उन सिनेरियोज में यूज किया जाता है जहां आपके पास एक लमसम अमाउंट है। फर्ज करिए कि आपके पेरेंट्स रिटायर कर गए हैं, उनको ग्रेचुटी में या पीएफ में बहुत बड़ा अमाउंट मिला है, या आपने कोई प्रॉपर्टी बेची है उसके बाद आपको बहुत बड़ा अमाउंट मिला है, या आपको कोई बहुत बड़ा बोनस मिला है, या आपकी investments करते करते एक ऐसे पॉइंट पे पहुंच गए हैं जहां अब आपको उनसे एक रेगुलर इनकम जनरेट करनी है, then SWP is the right way to do it. What is the definition of SWP? SWP के थ्रू आप एक रेगुलर अमाउंट invest करते हैं and then on a monthly, quarterly, yearly basis, जो भी आपकी मर्जी है, आप रेगुलरली पैसे विड्रॉ करते रहते हैं। So this is a regular income. लेकिन इसमें एक बहुत बड़ा कैवियाट है कि अगर आप पैसे विड्रॉ करते रहेंगे तो वो पैसे तो कभी ना कभी खत्म हो जाएंगे, right? Then how does one think about that? And that is what is the main thing about SWP जो मैं आपको बताना चाहता हूं। SWP काम कैसा करता है और उसको मद्देनजर रखते हुए कैसे आपके विड्रॉल प्लान्स बनने चाहिए, आइए जानते हैं। सबसे पहली चीज, काफी mutual funds एक SWP का ऑप्शन भी देते हैं, मतलब there are SWP specific mutual funds जो आपके आपको खरीदने होंगे। And when you do that you usually make a lump sum purchase. तो आप एक लाख, दस लाख, पचास लाख, जितना भी आपको अमाउंट डालना है so that you can get a withdrawal amount from it. उसके बाद हर महीने, हर क्वार्टर, हर साल जो भी आप अमाउंट डिसाइड करते हैं कि मुझे ये रेगुलर इनकम चाहिए, उसके चलते ये जो mutual fund है ये अपने यूनिट्स बेचना शुरू करता है एंड उस बेचने के थ्रू जो भी वो प्रोसीड्स मिलते हैं वो आपकी इनकम बन जाती है। तो एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बनता है कि ये जो mutual fund में आप invest कर रहे हैं ये कहां invest कर रहे हैं, क्योंकि ये पैसा जो आप invest कर रहे हैं वो भी बढ़ना चाहिए, राइट? ताकि आप जितना भी विड्रॉ कर पाएंगे आपका लमसम अमाउंट खत्म नहीं होना चाहिए। अब उसमें जैसे mutual funds होते हैं वैसे ही SWP mutual funds भी होते हैं। वो डेट में invest कर सकते हैं, इक्विटी में invest कर सकते हैं या कॉम्बिनेशन में invest कर सकते हैं। जो आप एसेट चूज करेंगे उसी के हिसाब से आपका रेट ऑफ रिटर्न मिलेगा। अगर आप डेट इंस्ट्रूमेंट या एक फिक्स्ड इनकम mutual fund में invest करते हैं तो आपको कम रेट ऑफ रिटर्न मिलता है। अगर आप डेट और इक्विटी में कॉम्बिनेशन करके invest करते हैं तो थोड़ा सा ज्यादा, अगर आप इक्विटी करते हैं तो और ज्यादा, but it also comes with volatility. मैं एक इक्विटी mutual fund का एग्जांपल देते हुए आपको ये दिखाने की कोशिश करूंगा कि एक SWP plan कैसे चलता है। This is 2017 to 2022 का निफ्टी 50 का रिटर्न। डिटेल्स में जाने की जरूरत नहीं है। बेसिकली आप ये देखिए कि हर महीने स्टॉक मार्केट कितनी परसेंटेज से ऊपर या नीचे हिला। That is what we are trying to do, because stock market by definition ऊपर नीचे ऊपर नीचे जाता रहेगा। तो अगर खुदा ना खास्ता आप इस महीने विड्रॉ करते हैं जहां मार्केट डाउन है, that will mean you will lose a lot more. And similarly अगर आप इस महीने में विड्रॉ करते हैं जहां मार्केट अप है, that will actually mean a positive thing for you. कैसे देखेंगे? इस 2017 को 2022 को आप किसी भी और साल से रिप्लेस कर सकते हैं। मेन चीज यह है कि आपने फर्स्ट ईयर में SWP किया एंड then फिर उसके अगले साल आपने विड्रॉ करना शुरू किया। Let's assume आपने स्टार्ट किया 10 लाख रुपए से, right? So this was the investment that you made, and जो भी आपने mutual fund खरीदा उसका एनएवी या नेट एसेट वैल्यू जो था वो 10 रुपए था। एनएवी क्या होता है mutual fund का? It's the equivalent of the stock price. तो किस दाम पे आप वो mutual fund खरीद रहे हैं। तो क्योंकि आपने 10 रुपए में खरीदा और आपने 10 लाख रुपए डाले, आपको 1 लाख यूनिट मिले इस mutual fund के। Awesome with me so far. आगे बढ़ते हैं। फिर हम ये देखते हैं कि अब ये जो एनएवी है mutual fund का, ये कैसे बढ़ रहा है। And I will just assume कि जैसे जैसे स्टॉक मार्केट बढ़ रहा है वैसे ही mutual fund भी बढ़ रहा है। मतलब अगर ये 10 रुपए का था और मार्केट उस महीने 4.59% से बढ़ी तो एनएवी जो है वो अब 10.46 हो गया होगा और 10.459 to be precise. Similarly 10.85 हो जाएगा, 11.21 हो जाएगा, 11.37 हो जाएगा। तो ये बढ़ेगा, किसी पॉइंट पे घटेगा भी। क्यों? क्योंकि मार्केट भी घट गई है। फोर, 5.84% से वो अगस्त में 1.58% से गिर गई, सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो एनएवी भी उसी के हिसाब से गिरेगा। तो what you will see is हर महीने उस mutual fund का एनएवी ऊपर नीचे जा रहा है, जैसे कि स्टॉक मार्केट भी जा रहा है। And this is how the NAV will look like, which means you started with 10 रुपए and now after about five and half years आप ऑलमोस्ट डबल पे बैठे हुए 19.75 के एनएवी पे। And that will mean a good thing for you, not just for the stock market but also for the withdrawal plan. कैसे? आप बोलते हैं कि मुझे ना महीने के 10,000 रुपए चाहिए, this is the amount that I need as my regular income. अब ये 10,000 रुपए कहां से आएंगे? जो mutual fund है वो आपके बिहाफ पे हर महीने यूनिट्स बेचेगा टू द अमाउंट ऑफ 10,000 रुपए, एंड वो 10,000 रुपए फिर आपको मिलेंगे as your regular income. Simple math है। तो कितने यूनिट सोल्ड होंगे?
पहले महीने में क्योंकि एनएवी 10.46 है तो आप क्या करेंगे, आप बेसिकली जो भी आपका अमाउंट है जो कि है दस हजार रुपए, उसको डिवाइड करेंगे एनएवी से। So 10,000 will be divided by 10.46, तो वो आंसर आता है 956.11 यूनिट्स। तो आप 956.11 यूनिट्स बेचेंगे and you will then get your 10,000 rupees. तो हर महीने आप कुछ कुछ बेचते रहेंगे and you will see that as the NAV increases, the number of units required to be sold to get to your 10,000 rupees is also reducing. क्यों? क्योंकि अगर 19.75 एनएवी हो चुका है तो आपको बहुत सारे यूनिट नहीं, सिर्फ 500 यूनिट बेचने पड़ेंगे to get to 10,000 rupees. And that is how you are riding on the growth of the market while generating a regular income for you. तो आपने at the end of this entire cycle कितने यूनिट्स बेचे? 45,612 यूनिट्स, 0.11। हमारे पास कितने यूनिट थे शुरुआत के? 1 लाख। तो कितने यूनिट बच गए हैं? 54,387। और इन यूनिट्स की कितनी वैल्यू है? Units which is 54,387 into the NAV of the mutual fund today, which is 19.75, and that comes to दस लाख पचहत्तर हजार रुपए। So what just suddenly happened? आपने 10 लाख रुपए डाले करीब करीब साढ़े पांच साल पहले, हर महीने दस हजार रुपए की रेगुलर इनकम कमाई, and at the end of साढ़े पांच लाख रुपए आपको वो दस हजार रुपए तो हर महीने मिले ही, you are still left with दस लाख पचहत्तर हजार रुपए as the unit in the mutual fund. That's the power of the SWP. That's the power of the withdrawal plan. कि अगर आप ढंग से विड्रॉ करेंगे, एक सही लिमिट से विड्रॉ करेंगे और एक सही mutual fund में invest करेंगे which continues to grow, you will not just generate the regular income but also the corpus at the end of that period. इसको पूरा समझने के लिए एक कैलकुलेटर मैंने सर्च किया। This is on Groww, thank you guys, आपने ये कैलकुलेटर डाला है। This is not a paid promotion but I just like this calculator so I am sharing it. ये बेसिकली एक SWP Calculator है। वो ये बोलता है कि आपने कितना अमाउंट invest किया है। सो, इसमें 5 लाख रुपए है। Let's say we go to 20 lakh रुपए, या सो लेट्स मेक इट 20 लाख रुपए हमने डाले हैं। हम महीने का कितना विड्रॉ करेंगे? एंड let's say हम 20,000 रुपए विड्रॉ करना चाहते हैं। हम कितना एक्सपेक्ट कर रहे हैं रिटर्न? अगर आप एक इक्विटी mutual fund में डालते हैं देन 11 से 12% इज रीजनेबल। अगर आप एक इक्विटी और डेट में डालते हैं सो 8 से 9%। अगर आप सिर्फ डेट में डालते हैं तो 6 से 8%। That is the ball park. तो मैं प्लीज इंसिस्ट करूंगा कि आप इक्विटी में डालें, 11% लेके चलते हैं। टाइम पीरियड लेट्स से हम ये 20 साल के लिए कर रहे हैं एंड दैट्स इट, 20 साल। तो you will see something very interesting. You will see कि जैसे जैसे आपके साल बढ़ रहे हैं, नीचे देखिए नंबर, जो फाइनल वैल्यू है वो घट रही है।
And that is because आप ना बहुत ज्यादा विड्रॉ कर रहे हैं, तो जितना आपका विड्रॉल है ग्रोथ उसको सस्टेन नहीं कर पा रही। So by the time you come to around 20 years आप देखेंगे ये अमाउंट नेगेटिव में चला गया। मतलब 20 साल के बाद आपको बीस हजार रुपए महीने तो मिल गए, लेकिन आपके जो 20 लाख रुपए हैं वो पूरे खर्च हो गए हैं। You still gotten more than that, क्योंकि आपको बीस हजार रुपए महीना मतलब दो लाख चालीस हजार रुपए मिला, which over 20 years means आपने 48 लाख रुपए निकाले हैं for the 20 lakhs that you have invested. So you still got a lot more, लेकिन corpus खत्म हो चुका है। यही 11 को अगर मैं बढ़ाकर 12 कर दूंगा, and you will see you'll still be left with a corpus. And that is how sensitive this entire calculation is to the return. Which is why I'm saying कि अगर कम रिटर्न पे आप एक mutual fund लेंगे for an SWP, you may not be able to stick to the withdrawal. And that is something you need to bear in mind. इस कैलकुलेटर से आप खेल सकते हैं जितना भी खेलना चाहते हैं। What is very, very important to note is ये लॉन्ग टर्म पीरियड्स में बहुत अच्छा काम करेगा, क्योंकि ये तो मैंने 12% डाल दिया, लेकिन जैसे कि हमने देखा शीट में कि साल में 12% नहीं आते हैं, फिक्स्ड नहीं है। Stock market guaranteed fixed deposit जैसे बिहेव नहीं करता है। हर महीने उतार चढ़ाव, that means हर साल उतार चढ़ाव। तो खुदा ना खास्ता अगर आप एक ऐसे साल में विड्रॉ करेंगे जहां बहुत सारे लॉसेस हुए हैं या नेगेटिव रिटर्न्स हुए हैं, आपके बहुत सारे यूनिट्स बिक जाएंगे through this calculation that we just did, and that may not be the right thing for you. तो long term is very important, क्योंकि लॉन्ग टर्म में you get the consistent returns of 11 to 12% on a stock market, and that is why the withdrawal makes sense. अब बहुत सारी रिसर्च करी गई है कि क्या होना चाहिए राइट विड्रॉल परसेंटेज या अमाउंट। 20 लाख मैंने डाल दिए, मेरा तो मन करता है पचास हजार रुपए महीने ले लें, लेकिन अगर मैं ये पचास हजार रुपए महीने लेता हूं, and let's just see if it goes, 50,000 ले लिया, तो <laughs> लुक एट that, आपके पैसे 4 साल के अंदर ही खत्म। नेचुरली, राइट? क्योंकि आप अगर 6 लाख रुपए साल के निकाल रहे हैं, which is 50,000 rupees a month, तो ये 20 लाख रुपए कितना ही भार उठा लेंगे उस 6 लाख रुपए विड्रॉल का। 3 से 4 साल में पैसे खत्म। So there was a lot of research done, and what has been proven is what has now become the 4% rule. ये 4% रूल मोटा-मोटा है, एक्चुअल मैथ नहीं है, but what it says is कि जो भी आपका लमसम अमाउंट है, which let's say in this case is 20 lakh रुपए, तो 20 लाख रुपए का 4% कितना है, and that comes to around 80,000 rupees. तो 80,000 रुपीस अगर आप साल के निकालते हैं, विच मोटा मोटा comes to about 7,000 rupees per month, then you will never run out of money.
Over a long period of time, 10, 20, 30 years, you will continue sitting on a big corpus जो कि बड़ा ही होता रहेगा while getting a regular income for you. And now ये चार परसेंट रूल जो है वो ज्यादातर यूएस स्टॉक मार्केट के रिसर्च पे हुआ है, may not be applicable to India, so on and so forth. So use it for what it's worth, लेकिन it's a good percentage to start with. चार से पांच percent of the lump sum amount अगर मैं हर साल विड्रॉ करता रहूंगा, which could happen monthly, quarterly, साल में, जो भी, then I am ensuring कि मेरी रेगुलर इनकम तो आती ही रहेगी, but alongside that I am also increasing the corpus जो मेरा investment का है at the end of the period. That is the beauty of SWP. आप समझते हैं कि इसके एसोसिएटेड कॉस्ट क्या-क्या है। सबसे पहला cost is what's called the expense ratio. हर एक mutual fund में घुसने के लिए आपको एक एक्सपेंस रेशियो खर्च करना पड़ता है which goes towards running the mutual fund. तो कोई भी mutual fund, चाहे वो SIP हो, SWP हो या कुछ और हो, आपको एक एक्सपेंस रेशियो हमेशा देना पड़ेगा and that will be the first cost associated. Second is the exit load. काफी mutual funds आपको बोलते हैं कि अगर आप अपना mutual fund बेचते हैं तो मुझे उसके लिए भी एक चार्ज चाहिए कॉल्ड द एग्जिट लोड। बहुत सारे mutual funds एक साल के बाद एग्जिट लोड नहीं मांगते हैं, विच इज वाई अगर आप एक SWP mutual fund ले रहे हैं देन इट इज एडवाइजेबल कि आप एक साल के बाद ही अपना विड्रॉल शुरू करें। तो आपने डे वन पे ये बीस लाख रुपए डाल दिए, लेकिन उसके एक साल बाद आप Withdrawal Plan शुरू करेंगे, नॉट इंस्टेंटली, क्योंकि अगर आप इंस्टेंटली करेंगे देन आपको एग्जिट लोड देना पड़ सकता है। And the third is taxes. Taxes तो हमेशा देना ही है। द गुड थिंग इज कि SWP में कोई टीडीएस नहीं होता है, मतलब कोई भी टैक्स डिडक्ट नहीं होता है, आपको पूरा और पूरा कैपिटल गेन या जो भी आपने अमाउंट विड्रॉ किया है वो मिलेगा, लेकिन उसमें जो भी आपका कैपिटल गेन होगा वो टैक्स होगा। अगर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है, मतलब एक साल के बाद आपने बेचा है और एक लाख के अंदर अंदर ही है, तो आपको एक लाख के ऊपर दस परसेंट देना होगा। अगर short term capital gain tax है, मतलब आपने एक साल के अंदर अंदर ही बेच दिया, तो आपको पंद्रह परसेंट देना पड़ेगा ऑन द कैपिटल गेन। मतलब आपने फर्ज करिए दस हजार रुपए विड्रॉ करे, लेकिन उसकी यूनिट वैल्यू जो थी, जो एनएवी पे आधारित होगी, उसका गेन सिर्फ पांच सौ रुपए है, तो आपको पांच सौ रुपए पे टैक्स देना पड़ेगा of fifteen percent. That is how it will work. अगर आपने एक साल के बाद बेचा, then it will be the long term capital gain tax. उसमें अच्छी चीज यह है कि एक लाख तक का कैपिटल गेन टैक्स माफ है, उसके बाद आपको एक लाख के ऊपर दस परसेंट कैपिटल गेन टैक्स देना है एज लॉन्ग टर्म। इसीलिए एडवाइस किया जाता है कि एक साल के बाद Withdrawal Plan शुरू करें। ना सिर्फ आप एग्जिट लोड पे बचाते हैं, आप अपने कैपिटल गेन टैक्स पे भी बचाते हैं, क्योंकि वो शॉर्ट टर्म से लॉन्ग टर्म हो जाता है। फाइनली डिसएडवांटेजेस या रिस्क क्या हैं इससे एसोसिएटेड?
Number one, आपको एक लमसम अमाउंट से शुरू करना पड़ेगा, that is a big disadvantage. तो अगर आप बहुत अर्ली हैं अपने INVESTING स्टेज में तो आप SWP नहीं कर सकते, आपको SIP ही करनी पड़ेगी। एंड जब वो एक मोटा सा अमाउंट बन जाएगा, you can convert that into a SWP, which is why the best users for this is अगर आपके पेरेंट्स की कोई रिटायरमेंट इनकम है या कोई विंडफॉल गेन हुआ है प्रॉपर्टी बेच के, कुछ और बेच के, then you can use that as an SWP and generate regular income. दूसरा, it is still unpredictable क्योंकि स्टॉक मार्केट पे आप बेट कर रहे हैं। तो अगर मार्केट ऊपर है तो आपका गेन है, मार्केट नीचे है तो आपका लॉस है, क्योंकि यूनिट्स जो बेचे जाएंगे for your withdrawal amount is going to be dependent on NAV क्या होगा उस mutual fund का, which again is dependent on stock market उस टाइम पे कैसा परफॉर्म कर रहा है। And third, just like any other investment, it comes with the risk of volatility. क्योंकि आप स्टॉक मार्केट में invest कर रहे होंगे या अगर आप स्टॉक मार्केट चूज करते हैं, then it will come with the natural risk of investing in the stock market, which can be damaging. And अगर आपका ये पूरा पैसा प्रोटेक्टेड पैसा है या रिटायरमेंट पैसा है या आपकी पूरी जिंदगी इस रेगुलर इनकम पे निर्भर है, then I would advise you not to go for the equity SW plans but the debt SWP plans, क्योंकि उसमें हाँ एक लोअर रेट ऑफ रिटर्न मिलेगा, बट कम से कम प्रेडिक्टेबल रेट ऑफ रिटर्न मिलेगा। आई होप इसके थ्रू आपको एक नए mutual fund टाइप के बारे में पता चला हो, and you can then use to generate a regular income through your investments. This is Ankur Warikoo signing off.
YouTube Shorts के लिए एक डेडिकेटेड चैनल लॉन्च किया गया है जिसपे आप सिर्फ वो 60 सेकंड के Shorts देख सकते हैं। No long format content to confuse you, and hopefully those 60 seconds will help you just as much as these long format videos do. Subscribe करिए, पिन कमेंट और डिस्क्रिप्शन में लिंक है to the Warikoo Shorts channel.